हेलो एवरीवन, आ गई हूँ मैं नेक्स्ट पार्ट लेकर। पिछले पार्ट में मैंने बताया था कि किस तरह लियो, यानदान, यूमो और यहाँ पर युवान सब मिलकर टाओ जीक्यू की एक चीज़ ढूंढ रहे होते हैं, वो होती है हेयर पिन। और यहाँ पर हम देखते हैं कि काफ़ी देर ढूंढने के बाद फाइनली लियो को हेयर पिन मिल जाती है और वो बहुत खुश होता है कि उसे वो हेयर पिन मिल गई है, क्योंकि उसने सबसे ज़्यादा मेहनत की थी। और वो हेयर पिन देखते ही जान जाता है कि ये तो टाओ की ही है। थर्ड टीचर चूमो जो हेयर पिन होती है उसका यूज कर दो पावरफुल और लोगों की ज़रूरत होती है, जो कि यूमो और युवान थे। उसके बाद तीनों मिलकर उसको रिकवर कर रहे होते हैं। यानदान देखते हैं कि युवान को दिल में फिर से दर्द होने लग रहा था, तो वो पीछे से पावर देखती है और थोड़ी देर बाद थोड़ी देर बाद लियो की मेहनत काम आ जाती है और टाओ सामने आ जाती है। उसको देखकर वो गले लग जाता है और बोलता है कि मैंने तो सोचा था कि मैं तुम्हें कभी नहीं देखूंगा, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें नहीं मारा है। तो वो भी रोने लगती है, वो बोलती है मैं अच्छे से जानती हूँ कि तुमने मुझे नहीं मारा और तुम्हें क्या मैं तुम्हारी आंखों को देखूंगी और पहचान नहीं पाऊंगी कि तुमने मुझे मारा है या नहीं मारा है, तुम्हारे होने और ना होने से मुझे पता चल जाता है। तो वो बोलती है कि सेलेस्टियल डीमन और अभी भी चल रही है और मैं कहाँ पर हूँ। तो वो बोलता है कि तुम जो है नाइट फॉरगेटिंग रिवर पर हो, क्योंकि मरने के बाद लोग यहीं पर आते हैं, तो मुझे पता था कि तुम यहीं पर मिलोगी, इसीलिए मैं तुमको यहाँ पर ढूंढने आया। और फिर वो उसके बालों में हेयर पिन लगाता है। तीनों बड़े ध्यान से देखा करते हैं। उनका जो वो ब्रेसलेट होता है, मैजिकल ब्रेसलेट, वो फिर से चमकने लगता है। यानदान उसको देखती है और बोलती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, मेरे अंदर भी दिल है और मैं अपने अपनी फीलिंग्स को नहीं छुपा पा रही हूँ। मुझे पता है कि तुम अपने सपने वाली लड़की से प्यार करते हो और तुम उसी के हो। तो लियो होकर बोलता है कि मैंने अकेले ही नहीं तुम्हें वापस लाया है, इसमें इन तीनों का भी बहुत बड़ा हाथ है। वो जैसे ही लॉर्ड उनकी तरफ आगे बढ़ती है, लेकिन लियो जो है इशारा कर देता है कि अभी कुछ मत बोलना। फिर वो तीनों को वहाँ पर धन्यवाद बोलती है। यानदान कहती है कि मैंने ना आपकी स्टोरी सुनी, बहुत ही अच्छी स्टोरी थी और मेरा नाम जो है ना यानदान है। आपकी स्टोरी पर मैं ना एक प्ले करूँगी और उस प्ले में ना मैं आपको वीआईपी सीट दूंगी, आप ज़रूर आइएगा देखने। अचानक से जो टाओ होती है वो बेहोश होने लगती है। लियो उसको उठाकर ले जाता है, जहाँ पर पता चलता है कि वो अब खुद एक मानव बन चुकी थी, तो उसके अंदर जितनी भी एनर्जी थी वो काम ही नहीं कर रही थी, थोड़ा रिकवर होने में टाइम लगेगा। अब यहाँ पर यानदान उसको देखकर बोलती है कि शायद मैं भी जब अपनी मेमोरी खो रही होंगी तब यहीं पर रही होंगी किसी न किसी टाइम। अब वो अकेले चुपचाप निकल निकलती है, जहाँ पर ये जहंग का जो नाव होती है ना, वहाँ पर देखती है खूब सारी लैंटेन रखी होती है। वो उनको देखकर उसको थोड़ा सा अजीब लगता है। पीछे से युवान भी आ जाता है और बोलता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तुम तो एक स्पिरिट हो और तुम्हारा ये टाइम है कोई बाहर घूमने का। तो दोनों नाव पर बैठते हैं और पूरी नदी पर घूमने लगते हैं। युवान कहता है ये तुम्हारा आइडिया था, बाद में पछताना मत। वो बोलती है कि जब मैं यहाँ पर आई ना, मुझे बहुत अजीब सी फीलिंग आ रही है, पता नहीं मुझे कैसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है ना मैं इस जगह से परिचित हूँ। वो लैंटेन उठाता है, एक अचानक से वो चमकने लगती है। वो बोलता है अरे ये कैसे हो गया। युवान उससे कहता है कि तुम बताओ क्या तुम अपनी मेमोरी वापस नहीं पाना चाहोगी, अगर तुम चाहो तो अपनी मेमोरी वापस पा सकती हो। तो यानदान बोलती है कि नहीं, तुम्हें अपनी मेमोरी ज़रूर वापस लानी चाहिए, तो तभी तो तुम्हें पता चलेगा कि वो तुम्हारे सपने वाली लड़की कौन है।
तुम्हें उसके पास भी तो जाना है और तुम उससे प्यार भी तो करते हो। तो युवान कहता है कि जैसे तुम्हें अपनी पुरानी मेमोरी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वैसे मुझे भी अपनी पुरानी मेमोरी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं, तभी यानदान कहती है तुम्हारे हाथ में जो ब्रेसलेट है जो वो चमकता है, क्या वो मेरी वजह से चमकता है? तुम बताओ, मुझे इतने अच्छे से क्यों ट्रीट कर रहे हो? अरे मुझे इतने अच्छे से ट्रीट मत करो, मैं मैं इन सब चीज़ों की आदी नहीं हूँ। युवान उसको बड़े ध्यान से देख रहा होता है। अचानक से वो लैटर्न टूट जाती है और जो उसके दिल में जो चार जगह होती है ना, वो एक जगह जगह फिर से अपने आप उभर जाती है, दर्द होने लगता है उसको। वो बोलता है मेरे से दूर हो जाओ अभी के अभी। यानदान बोलती है कि नहीं मैं नहीं जाऊंगी। वो बोलता है जाओ तुम्हें खतरा होगा। वो तुरंत ही पास जाती है और अपने लिप्स से उसे पावर देने लगती है। वो बोलता है कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ, यही तो मेरा प्यार है। और अब वो उसको बड़े ध्यान से देखा करता है, पता नहीं मैं सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जब भी तुम मेरे पास आती हो तो मुझे अच्छा लगता है और भले ही हम लोग एक दूसरे के लिए नहीं बने हैं लेकिन तुम मेरे पास हो। और वो फिर उसको किस कर लेती है। फिर युवान उसको किस कर लेता है पलट कर। जब वो युवान को किस कर रही होती है तब उसके हार्ट तक उसकी पावर जाती है धीरे धीरे करके एक एक पॉइंट में, और जैसे ही उसके हार्ट में उसकी पावर जाती है उसकी मेमोरी फिर से आ जाती है और उसने जो चे हुआ हेयरफोन पहन रखी थी वो चमकने लगती है, उसका हार्ट भी पूरी एनर्जी से फुलफिल हो जाता है और उसकी मेमोरी वापस आ जाती है। वो युवान को पीछे धक्का दे देती है। पुरानी याद है कि कैसे उसका कछुआ बार बार वो फ्लिप कर दिया करता था। फिर वो गई थी जहाँ पर उसने स्टार कलेक्ट किया था और फर्स्ट टाइम जब उसने किस किया था, और सबसे बड़ी बात जब उसने क्लिप से नीचे गिरी थी, वो सब चीज़ें उसको याद आती। यानदान रोने लगती है। युवान युवान को भी अब होश आ जाता है तो अपने लिप्स पर हाथ रखता है, बोलता है I am so sorry, मैंने ऐसा जानबूझकर नहीं किया। तो बोलती है कि तुम मुझे से दूर रहोगे। वहाँ पर लिंगवेन आ जाती है और उन दोनों को साथ में देखकर उसका पारा तो सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो अपनी पूरी पावर का यूज करके जितनी भी लेटर्न होती है उन पर उठाकर यानदान यानदान और युवान पर अटैक कर देती है। यानदान कहती है कि रन, हमें यहाँ से भागना होगा। वो उसको लेकर जाती है एक जगह पर। तब युवान सामने देखता है और बोलता है कि अरे यहाँ पर कैसे है, ये जिंदा है। अब युवान अपनी पावर का यूज करता है लेकिन इतना भी नहीं कर पाता क्योंकि उस बेहोश हो जाता है। फिर अब यानदान और लिंगवेन का आमना सामना होने वाला था। यान लिंगवेन कहती है कि मैं तुम दोनों लोगों को कितना भी दूर करना चाहूँ, कितना भी, लेकिन मैं कर ही नहीं पाती हूँ। तुम्हें हटाने के लिए क्या कुछ नहीं किया। यानदान कहती है जिस आदमी से तुम प्यार करती हो वो तुम्हें प्यार ही नहीं करता, वो अपनी पावर का यूज करती है जिसमें से स्पिरिट पावर होती है। वो कहती है तुम्हारे पास फ्लावर स्पिरिट कैसे आई? तब यहाँ पर लिंगवेन बोलती है कि फ्लावर स्पिरिट, तुम्हें पता है ना येलन माउंटेन पर मैं गई थी, वहाँ पे जितनी भी स्पिरिट थी ना मैंने उनको मार दिया और उनकी मौत की जिम्मेदार कोई और नहीं, तुम हो उनकी मौत की जिम्मेदार। यानदान को बहुत गुस्सा आता है और बोलती है कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। अब वो भी वो थर्ड आर्टिफैक्ट चोमू का यूज करके उस पर अटैक करती है और इतना अटैक करती है कि वो उठ ही नहीं पाती है। यहाँ पर यानदान कहती है कि मैं अपनी सेलेस्टियल आर्ट का यूज करूँगी जो कि मुझे पहले से पता था, और तुम जो है ना एक ऐसे क्लैन से हो जहाँ पर तुम्हें तुमने किसी की इज्जत नहीं की, तुम यहाँ पर लॉर्ड युवान को मारने आई हो। लिंगमैन बहुत बचने की कोशिश करती है लेकिन वो थर्ड जो आर्टिफैक्ट होता है उससे बच ही नहीं पाती और उसके मुंह से ब्लड निकलने लगता है और बोलती है कि क्यों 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 मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, मैं प्यार में नाकाम रही, शायद मैंने गलत इंसान से प्यार ही किया, अब नहीं, मैंने शुरू से ही गलत इंसान से प्यार किया, मैजेस्टी ने कभी मुझे पलट कर प्यार किया ही नहीं। और यानदान कहती है तुम्हारा यहाँ से जाना ही सही है क्योंकि तुमने बहुत लोगों को नुकसान पहुँचाया। अब वो पूरी तरीके से जल कर हवा में उड़ जाती है। इधर यानदान युवान को देखती है जो अभी भी बेहोश रहता है। युवान को लेकर जाती है पहले उसको सही करने के लिए। लियो उसको थोड़ी देर सही करता है और बोलता है कि मुझे नहीं लगता है कि ये सही हो पाएगा, जब तक अंदर फोर आर्टिफैक्ट नहीं जाएगा तभी तभी हम इसे सेव कर सकते हैं और इसको सेव करने के लिए फोर्थ आर्टिफैक्ट ढूंढना पड़ेगा। यानदान कहती है कि तब तक मैं इसे बचाती हूँ। तो यूमो कहता है कि तुम इसे कैसे बचाओगे, तो बोलती है मैं कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लूँगी। तो यूमो बोलता है ठीक है तुम अपना ख्याल रखना। तो यानदान कहती है मैं अपना ख्याल रख लूँगी, तुम मेरे लिए चिंता मत करो। बोलता है यानदान क्या हुआ, वो बोलती है कुछ नहीं, तुम बस जाओ। अब वो बाहर चला जाता है। उसके बाद यानदान अपनी पावर का यूज करके अपना जो युवान को दे देती है और जैसे ही युवान को देती है तो उसका एक घाव भर जाता है। वो दे तो देती है लेकिन वो पूरी तरीके से अंदर से टूट चुकी होती है क्योंकि उसके अंदर पावर नहीं बची होती है। युवान होश में आ जाता है और बोलता है कि तुमने मुझे क्यों बचाया, तो बोलती है बस मैंने तुम्हें ना कुछ अपनी पेटल्स दी हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। वो उसका हाथ पकड़ लेता है और बोलता है कि बताओ तुमने मुझे क्यों बचाया। वो बोलती है अरे कुछ भी नहीं, ये बहुत ही जो चूमो था ना ये बहुत ही एक्सीलेंट था और मैंने इससे ना सांगडे को भी भगा दिया है। तो युवान बोलता है मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि तुम इतनी ज़्यादा स्ट्रांग भी हो सकती हो। यानदान बोलती है कि ठीक है अब मुझे यहाँ से जाना होगा। जैसे ही वो आगे बढ़ती है नीचे गिर जाती है। युवान कहता है ये क्या हुआ तुम्हें, तुम इतना ज़्यादा क्यों कमज़ोर हो। तब वो चेक करता है अपनी बॉडी के अंदर और देखता है कि उसने आधा हार्ट का टुकड़ा उसको दे दिया है। तो वो बोलता है, फिर वो बोलता है कि तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया, तुमने आधा टुकड़ा मुझे दे दिया है। फिर से वो उसका हाथ देने लगता है तो यानदान मना कर देती है। युवान नीचे बैठ जाता है अपना हाथ पकड़कर। इधर जब यानदान रूम में आती है और बोलती है कि इस हेयर पिन को मैं क्या ही कहूँ कि ये हेवनली रिलेम से मेरा पीछा कर रही है। तभी यूमो आ जाता है। यूमो कहता है कि मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आया हूँ। यानदान कहती है कि मेरा पेट भर चुका है क्योंकि मैं बहुत थक गई हूँ युवान को ट्रीट करते करते, तो मैं खाना नहीं खाऊंगी। यूमो कहता है कि बस मैं तुमको एक बार देख लूँ उसके बाद मैं यहाँ से चला जाऊँगा। तो वो लाइट बुझा देती है और बोलती है कि तुम यहाँ से जाओ, सुबह मिलेंगे। इधर लियो जो है जाता है टाओ के पास और वहाँ पर उसके लिए सूप बना कर लेकर जाता है और बोलता है कि तुम बहुत अनस्टेबल हो इस टाइम, कुछ सूप पी लो ताकि तुम थोड़ा सही हो जाओ। फिर वो सेलेस्टियल डीमन वॉर के बारे में पूछने लगती है, बोलती है कि उसके बाद क्या हुआ। यहाँ पर बोलती है मेरे क्लैन का क्या हुआ। बोलती है कि क्या मेरे भी परिवार को पूरी तरीके से जला दिया गया था। तो टाओ बोलता है नहीं, उसे डीमन लोगों ने पकड़कर मार डाला था, तुम्हारे क्लैन का कोई भी एक भी जिंदा नहीं बचा है। वो खुद से रोने लगती है। फिर वो हेयर पिन जो होती है जिसका नाम होता है जियान हेयर पिन, वो बोलती है कि ये मेरे ब्रदर ने दिया था। डेथ का कोई एंड नहीं होता है और भले ही हम लोग को अलग कर दे, लेकिन एक ना एक दिन ऐसा आता है जहाँ पर हमें पछतावा होता है और मैं यहाँ पर कैसे रख सकती हूँ इस तरह, मुझे यहाँ से जाना ही होगा। लियो बोलता है अगर तुम्हारी से कि तुम्हें यहाँ से जाना है तो तुम जा सकती हो, लेकिन अभी तुम बीमार हो, कल सुबह तक सोच लेना अच्छे से, फिर मुझे बताना कि क्या तुम सच में यहाँ से जाना चाहती हो और मैं तुम्हारी विश को मैं तुम्हारी विश को नहीं टालूंगा, तुम्हें जहाँ जाना होगा तुम चली जाना। इधर यानदान फिर से उस फॉरगेटिंग रिवर के पास टहल रही होती है, लेटर्न को देख रही होती है और बोलती है कि जब अब मुझे सब कुछ याद आ गया है तो वो फिर से लेटर्न लेकर उसी फॉरगेटिंग रिवर पर टहलने लगती है और उसी दर्द को झेल रही होती है। तभी ये झैंग वहाँ पर आ जाते हैं और वो बोलते हैं कि अरे तुम यानदान यहाँ पर पूरे 800 साल तक तुमने मेरा साथ दिया है, मैं तुम्हें जितनी अच्छी तरीके से जानता हूँ उतनी अच्छी तरीके से तुम्हें कोई नहीं जान सकता। वो बोलती है कि मैंने तो अपनी याददाश्त पूरी तरीके से खो दी थी, लेकिन यह देखो मुझे फिर से अपनी पूरी याददाश्त आ गई। अब यहाँ पर ये झैंग उसको पुरानी चीज़ें दिखाता है कि कैसे युवान ने उसकी पूरी तरीके से देखभाल की थी जब 800 साल पूरे होने वाले थे और वहाँ पर उसे इनफाइनाइट आर्टिफैक्ट से यूज करके उसकी जान बचाई थी और उसे किस तरह से उसकी पूरी देखभाल की थी। यानदान उसको देख देख कर बस रोए जा रही थी और यहाँ पर उसे पता चलता है कि युवान ने ही उसकी पूरी मेमोरी गायब की थी, इसी के जरिए तो उसे बहुत गुस्सा आता है। तो बोलती है कि तुम मुझे बहुत पहले से धोखा दे रहे थे ना यु, लॉर्ड युवान। जंग बोलता है कि तुम क्यों इतना सैड हो रही हो, तो वो बोलती है कि कितना हार्टलेस, कितना ज़्यादा हार्टलेस हो सकते हैं लॉर्ड युवान, मैंने तो कभी सोचा नहीं था और आज से मैं खुद कह रही हूँ कि मैं इन प्यार के चक्करों में नहीं पड़ूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए, इसे हम नहीं अपनाऊंगी, मैं यहाँ से जा रही हूँ। और वो जब जा रही होती है तब यहाँ पर बताया जाता है कि अभी ये स्टोरी का एंड नहीं है, अभी आने वाले टाइम पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जिससे पता चलेगा कि यानदान है क्या वो युवान से मिल पाएगी, क्या लिंगविन ने नया जन्म ले लिया है, क्या युवान की याददाश्त वापस आ पाएगी। जानने के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में लाइक, कमेंट और share. Thank you so much.